प्यारे छात्रों, आज हम लोग सीखेंगे oxford junior english translation के exercise 141 का हल करना। और जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं, कहा जा रहा है ट्रांसलेट इनटू hindi, अर्थात हिंदी में अनुवाद करें। इसका जो है हमें हिंदी में अनुवाद करना है। जैसे कि आप देख रहे हैं, the books which are on the table are good. Books, यहाँ पे देखिए बुक्स मतलब पुस्तकें, विच मतलब जो, आर मतलब है, ऑन यानी पर, दैट यानी कि उस, ठीक है, टेबल उस टेबल पर, ठीक है, आर, आर मतलब है, गुड मतलब अच्छा। अगर ऐसे ही लिख दे तो ये गलत हो जाएगा। तो हम क्या लिखेंगे, जो पुस्तकें उस टेबल पर है वे अच्छी है। क्या लिखेंगे, जो पुस्तकें, जो पुस्तकें, जो पुस्तकें उस टेबल, उस टेबल या फिर टेबल लिखे, ठीक है, हिंदी में टेबल लिखिए, टेबल पर है वे अच्छी है, अच्छी है। यहाँ पे देखिए वे जो है यहाँ पे इंग्लिश में लुप्त रहता है, ठीक है, और हिंदी में आता है। अब देखिए the book which is on that table is good, इसी का है, ये जो है ये प्लूरल है, ये सिंगुलर है। तो इसे आप लिखिए जो पुस्तक, क्या लिखिए, जो पुस्तक, पुस्तक उस, उस टेबल, टेबल पर है, है और वे है ना, तो वह लिखिए, वह सिंगुलर है, वह अच्छी है, वह अच्छी है, ऐसे लिखिए। अब देखिए the dogs which bark do not bite, the dogs यानी कि कुत्ता, विच बार्क जो भूकता है, डू नॉट बाइट नहीं काटता है, मतलब ये प्लूरल है, तो हम क्या लिखेंगे, जो कुत्ते भौंकते हैं वे नहीं काटते हैं। क्या लिखेंगे, जो कुत्ते, देखिए डॉग्स है इसलिए कुत्ते, जो कुत्ते भौंकते हैं, जो कुत्ते भौंकते, भौंकते हैं, जो कुत्ते भौंकते हैं, और आगे लिख दीजिए वे नहीं, नहीं काटते, काटते हैं, वे नहीं काटते हैं। अब देखिए the dog which barks does not bite, इसी का जो है ये सिंगुलर है, तो यहां पर हम लिखेंगे जो कुत्ता, जो कुत्ता, जो कुत्ता भूकता है, भूकता, भूकता है, जो कुत्ता भूकता है वह, वह नहीं काटता है। क्या लिखेंगे, वह नहीं काटता, काटता है। अब देखिए those who work hard get success, those देखिए ये प्लूरल है तो इसे आप लिखिएगा जो कठिन परिश्रम करते हैं, करते हैं चूंकि ये जो है प्लूरल है, ठीक है, करते हैं वे सफलता पाते हैं। Those who work hard get success लिखेंगे जो, जो कठिन, कठिन परिश्रम, जो कठिन परिश्रम करते हैं, करते हैं, करते हैं वे सफलता, सफलता पाते हैं, वे सफलता पाते हैं। इस तरह से one who works hard get success, इसी का जो है ये सिमिलर है। वन हु वर्क्स हार्ड यानी कि जो कठिन परिश्रम करता है वह सफलता पाता है, इसका जो है ये सिंगुलर है। लिखेंगे जो, जो कठिन, कठिन परिश्रम, परिश्रम करता है, करता है वह सफलता, सफलता पाता है। The boys who are there are my brothers. The boys लड़के, हु आर देयर जो वहां है, आर माय ब्रदर्स मेरा भाई है। तो ऐसे नहीं लिखेंगे, लिखेंगे जो लड़के, लिखेंगे जो लड़के, बॉयज है लड़के, जो लड़के वहां है, जो लड़के वहां है, आर माय ब्रदर्स वे मेरे भाई है, वे मेरे भाई हैं। जो लड़के वहां है, the boys who are there are my brothers, जो लड़के वहां है वे मेरे भाई है। The boy who is there is my brother, इसी का सिंगुलर है। लिखेंगे जो लड़का वहां है वह मेरा भाई है। लिखिए जो लड़का, जो लड़का, जो लड़का वहां, वहां है वह मेरा, मेरा भाई, भाई है। अब देखिए the cows who are black are mine, the cows यानी गाय, हु आर ब्लैक जो काली है, आर माइन मेरी है। तो यहाँ पे लिखेंगे जो गाय, चूंकि काउज है प्लूरल है, लिखेंगे जो, जो गाय, जो गाय काली, काली है, जो गाय काली है वे मेरी है, वे मेरी है। ठीक है, अब लिखिए, देखिए the cow who is black is mine, इसी का सिंगुलर है। लिखिए जो गाय, जो गाय काली है, काली है वह मेरी है, मेरी है।
कुछ और है। The children who are playing are my sons. The children यानी कि बच्चे, चिल्ड्रेन मतलब बच्चे, हु आर प्लेइंग जो खेल रहा है, आर माई सन्स वे मेरे बेटे हैं। क्या लिखेंगे? लिखेंगे जो, ऐसे लिखिए, जो बच्चे, जो बच्चे खेल, खेल रहे, रहे हैं वे मेरे बेटे हैं, वे मेरे बेटे हैं, ये प्लूरल है। The child who is playing is my son, इसी का जो है सिंगुलर है। जो बच्चा, जो बच्चा, बच्चा खेल, खेल रहा है, जो बच्चा खेल रहा है वह मेरा, वह मेरा बेटा है, बेटा है। अब देखिए the horses who are running are mine. The horses मतलब घोड़े, हु आर रनिंग जो दौड़ रहा है या जो दौड़ रहे हैं, ठीक है, आर माइन वे मेरे हैं। क्या लिखेंगे? प्लूरल है, लिखेंगे जो, जो घोड़े, हॉर्सेज यानी कि घोड़े प्लूरल है, जो घोड़े दौड़, दौड़ रहे हैं, जो घोड़े दौड़ रहे हैं वे मेरे हैं, वे मेरे हैं। अब देखिए the horse who is running is mine, जो घोड़ा, लिखिए जो घोड़ा सिंगुलर है, जो घोड़ा दौड़, दौड़ रहा है, जो घोड़ा दौड़ रहा है वह मेरा है, वह मेरा है, इस तरह से।